नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। चैप्टर नंबर 36 सबऑर्डिनेट कोर्ट्स के बारे में यहाँ पे बात करेंगे। सबऑर्डिनेट कोर्ट्स में हम वो कॉन्स्टिट्यूशनल आर्टिकल्स देखेंगे जिसके थ्रू डिस्ट्रिक्ट जजेस का अपॉइंटमेंट होता है। फिर जो judicial services of the state होती हैं वहाँ पे दूसरे जजेस का अपॉइंटमेंट्स होता है। अलग अलग प्रकार के जो मजिस्ट्रेट्स काम करते हैं, civil side of the judiciary in a state, criminal side of the judiciary in a state, इनमें कौन कौन से अलग अलग लेवल पे जजेस हैं, उन जजेस के क्या क्या फंक्शंस हैं, कौन कौन से केसेस उनके अंदर आते हैं, सबऑर्डिनेट कोर्ट्स जो काम करते हैं स्टेट में उनके लिए इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स कौन कौन से हैं। फिर हम लोग बात करेंगे नेशनल लीगल सर्विसेज अथॉरिटी, जिसको आर्टिकल 39 ए के अंदर बनाया गया। इसके अंदर बना NALSA, national legal services authority किसके अंदर बना ये legal services authority act of 1987, इसके बारे में बात करेंगे। जो अलग अलग कमेटियां बनाई गई हैं और जो ऑर्गेनाइजेशंस या जो बॉडीज लोक अदालत को अलग अलग जगहों पर ऑर्गेनाइज करती है, इसके बारे में बात करेंगे। तो भाई सबऑर्डिनेट कोर्ट्स में introduction, constitutional provision, structure and jurisdiction, national legal services authority. और इसी वीडियो में मैं कोशिश करूंगा कि मैं लोक अदालत शुरू कर दूं। हालांकि मुझे लग नहीं रहा है कि मैं इस वीडियो में कवर कर पाऊंगा, क्योंकि फिर वीडियो कुछ ज़्यादा ही लंबी हो जाएगी। तो चलिए शुरू करते हैं। आगे बढ़ने से पहले वीडियो पर लाइक का बटन, अगर अब तक आपने चैनल को शेयर नहीं किया है तो प्लीज़ कर दीजिए। मेरे द्वारा बनाई गई और वीडियोस को देखने के लिए आप चैनल के मेंबर बन सकते हैं ज्वाइन बटन दबा के। Instagram पे फॉलो कर लीजिए, आपके जेन्युइन डाउट से जवाब दूंगा। टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ पे आपको इस लेक्चर की पीडीएफ मिल जाएगी। तो देखते हैं, पहला स्टेट जुडिशरी में आता क्या क्या है। स्टेट जुडिशरी में सबसे ऊपर आता है हाई कोर्ट। हाई कोर्ट के नीचे आते हैं hierarchy of subordinate courts. Subordinate courts को आप लोअर कोर्ट्स भी बोलते हैं। तो स्टेट जुडिशरी में सबसे बाप कौन? हाई कोर्ट। उसके नीचे बहुत सारे लोअर कोर्ट्स। लोअर कोर्ट्स को आप एक शब्द इस्तेमाल करते हैं सबऑर्डिनेट कोर्ट्स, जो कि they are basically subordinate to the state high court. State high court इनके ऊपर एडमिनिस्ट्रेटिव आप कह सकते हो कि समय समय पर ऑर्डर देना, इनकी छुट्टियों के बारे में बातचीत करना, ये सब काम हाई कोर्ट करता है। हाई कोर्ट एक तरीके से अम्ब्रेला मैकेनिज्म, मतलब ऊपर से एडमिनिस्ट्रेशन प्रोवाइड करने वाला काम हाई कोर्ट करता है। कॉन्स्टिट्यूशनल Provisions की बात की जाए अगर स्टेट हाई कोर्ट के, तो article 233 to 237 in part 5 of the constitution, it makes the following provisions to regulate the organization of subordinate courts and to ensure their independence from the executive. तो भैया पार्ट 6 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन में आर्टिकल 233 टू आर्टिकल 237 कुछ Provisions बनाता है ताकि सबऑर्डिनेट कोर्ट्स के ऑर्गेनाइजेशन को रेगुलेट किया जा सके, उनको एग्जीक्यूटिव से इंडिपेंडेंस दिलाई जा सके। पहली चीज है अपॉइंटमेंट ऑफ डिस्ट्रिक्ट जजेस।
तो भैया अपॉइंटमेंट ऑफ डिस्ट्रिक्ट जज कैसे होगा? तो अपॉइंटमेंट ही नहीं, सिर्फ posting and promotion of district जजेस ये कौन करता है? गवर्नर ऑफ द स्टेट करता है, after consulting the high court. ठीक है, तो हाई कोर्ट से कंसल्ट करने के बाद ही एक जज को अपॉइंट किया जा सकता है, उसकी पोस्टिंग की जा सकती है, उसका प्रमोशन किया जा सकता है। और ये सब करेगा कौन? गवर्नर करेगा। अगर किसी एक पर्सन को आपको एज अ डिस्ट्रिक्ट जज अपॉइंट करना है तो उसके पास कुछ क्वालिफिकेशंस होनी चाहिए। वो क्या क्या क्वालिफिकेशंस होती है कि वह या तो किसी सेंट्रल गवर्नमेंट की नौकरी में ना हो, स्टेट गवर्नमेंट की नौकरी में ना हो, तो he should not be in the service of a central और स्टेट गवर्नमेंट। अगर इनकी नौकरी में है तो डिस्ट्रिक्ट जज नहीं बन सकता। दूसरी बात, he should have been an advocate और प्लीडर फॉर सेवन इयर्स। देखिए ये प्लीडर एक्चुअली में एडवोकेट ही होता है, तो प्लीडर और एडवोकेट एक ही बात है, मतलब वो पर्सन जो कि कोर्ट में जाके प्लीड कर सकता है, दलील दे सकता है, अपनी बात रख सकता है, उसको बोला जाता है प्लीडर। तो एडवोकेट और प्लीडर है अगर सात साल के लिए तो उसको डिस्ट्रिक्ट जज अपॉइंट किया जा सकता है। हाई कोर्ट ने उसके अपॉइंटमेंट को रिकमेंड किया हो तो उसे अपॉइंट किया जा सकता है। तो ये तीन कंडीशंस हैं दोस्तों, और अगर ये तीन कंडीशंस फुलफिल होती हैं तो एक पर्सन को यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट जज अपॉइंट किया जा सकता है। ओके, फिर आगे बात करते हैं अपॉइंटमेंट ऑफ अदर जजेस। यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट जज नहीं है, ये अदर जजेस हैं। तो उन पर्सन्स का अपॉइंटमेंट जो कि डिस्ट्रिक्ट जजेस के अलावा judicial service of the state में इन्वॉल्व हो रहे हैं। देखिए judicial service of the state में केवल डिस्ट्रिक्ट जज नहीं होते हैं, डिस्ट्रिक्ट जज के नीचे, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट के नीचे भी और भी कोर्ट्स आती हैं, और वो कोर्ट कौन सी है वो थोड़ी देर में मैं आपको बताऊंगा, ठीक है ना। तो judicial service of the state में केवल अकेला डिस्ट्रिक्ट जज नहीं है, उसके नीचे और भी दो लेवल से जजों के, वो कौन है वो बताएंगे। और अगर उनका अपॉइंटमेंट करना है तो उनका अपॉइंटमेंट कौन करेगा? गवर्नर ऑफ द स्टेट करेगा। किसके साथ कंसल्ट करके करेगा? स्टेट पब्लिक सर्विस कमीशन और हाई कोर्ट के साथ। यहाँ पे नेचुरली होता क्या है कि स्टेट पब्लिक सर्विस कमीशन एक एग्जाम कंडक्ट कराता है और उस एग्जाम के रिजल्ट्स के हिसाब से जो भी क्वालिफाई करता है उसको अपॉइंटमेंट दिया जाता है। तो एक कॉम्पिटेटिव एग्जाम के बेसिस पे ऑल दोज पर्सन्स अपॉइंट किए जाते हैं to the judicial service of the state who are other than district जजेस। कॉम्पिटेटिव सर्विस एग्जाम में आप क्वालिफाई करो तो गवर्नर आपको अपॉइंटमेंट कर देगा, एसपीएससी का उसमें रोल और हाई कोर्ट भी अपनी असेंट दे ही देता है। क्योंकि हाई कोर्ट ऑब्वियस सी बात है, कोई क्वालिफाइड पर्सन एग्जाम क्वालिफाई करके, कट ऑफ क्वालिफाई करके आया तो उसके अपॉइंटमेंट को नहीं रोकने वाला है हाई कोर्ट। फिर भाई अगर आप हाई कोर्ट की बात करें तो they also control over subordinate courts. देखिए सबॉर्डिनेट्स का कंट्रोल किसके हाथ में होता है? तो डिस्ट्रिक्ट कोर्ट का कंट्रोल, और जो दूसरे सबॉर्डिनेट कोर्ट्स हैं एक स्टेट के, उनका कंट्रोल कैसे? तो उनके ऑफिसर्स की पोस्टिंग, प्रमोशन, उनके ऑफिसर्स के लीव। तो basically judicial service of the state में जो ऊपर के लेवल के ऑफिसर्स हैं उनकी लीव वगैरह को डिसाइड करना, ये बताना कि कौन सी पोस्ट सुपीरियर है, कौन सी पोस्ट इंफीरियर है, डिस्ट्रिक्ट पोस्ट की जज, डिस्ट्रिक्ट जज की पोस्ट से, ये सब बताना हाई कोर्ट का काम है। तो कोई एक पोस्ट डिस्ट्रिक्ट जज से ऊपर है या नीचे है, ये बताना भी एक स्टेट के अंदर हाई कोर्ट का काम है। फिर हाई कोर्ट यहाँ पे इंटरप्रिटेशन भी करता है। देखिए अगर आप डिस्ट्रिक्ट जज की बात करें, सबऑर्डिनेट जुडिशरी में अगर आप डिस्ट्रिक्ट जज की बात करो तो डिस्ट्रिक्ट जज बोल सकते हो आप जज of a city civil court, additional district जज, ज्वाइंट डिस्ट्रिक्ट जज, असिस्टेंट डिस्ट्रिक्ट जज, चीफ जज of a small cause court, chief presidency magistrate, additional chief presidency magistrate, sessions जज, एडिशनल सेशंस जज एंड असिस्टेंट सेशंस जज, ये सब आपके डिस्ट्रिक्ट जज की कैटेगरी में आते हैं। तो बेसिकली जब आप बात करते हो judicial services of the state, तो देखिए judicial service of the state में सिर्फ डिस्ट्रिक्ट जज की पोस्ट नहीं आती है, judicial service of the state में पोस्ट ऑफ डिस्ट्रिक्ट जज भी आएगी, साथ साथ डिस्ट्रिक्ट जज के अलावा जितनी भी दूसरी सिविल जुडिशियल पोस्ट हैं जो कि डिस्ट्रिक्ट जज के अधीन है, इंफीरियर है, वो भी आएगी। तो judicial service of the state में पोस्ट ऑफ डिस्ट्रिक्ट जज तो आएगी ही आएगी, पोस्ट ऑफ डिस्ट्रिक्ट जज के नीचे जितनी भी सिविल जुडिशियल पोस्ट है जो कि पोस्ट ऑफ डिस्ट्रिक्ट जज से इंफीरियर है वो भी आएगी। तो इसका पांचवा point, application of the above provisions to certain magistrates. क्या बोला जा रहा है यहाँ पे कि भैया गवर्नर चाहे तो भाई जो जुडिशियल, जो स्टेट की जुडिशियल सर्विस की जो सर्विस कंडीशंस हैं उनको किसी दूसरे क्लास ऑफ मजिस्ट्रेट्स के के ऊपर भी अप्लाई कर सकते हैं। देखिए जब जुडिशरी की बात आती है दोस्तों, स्टेट के ओवरऑल एडमिनिस्ट्रेटिव हायरार्की के अंदर, आर्किटेक्चर के अंदर बहुत सारी ऐसी पोस्टें भी होती हैं जहां पे मजिस्ट्रेट्स होते हैं जिनके पास सेमी जुडिशियल पावर्स होती हैं। बहुत प्रकार के मजिस्ट्रेट्स होते हैं, तो अलग-अलग प्रकार के मजिस्ट्रेट्स के पास जो उनके पास सेमी जुडिशियल पावर है, यानी आधी एग्जीक्यूटिव आधी जुडिशियल पावर, ऐसे अथॉरिटीज के पास भी भाई ये जो सिविल, ये जो judicial services of the state है, इन judicial services of the state के ऊपर बनने वाले, उनके ऊपर लगने वाले जो नियम कानून है वो दूसरे क्लासेस ऑफ मजिस्ट्रेट के ऊपर भी अप्लाई कर सकता है हाई कोर्ट अगर वो चाहे तो। It depends on the high court. कुल मिला के बात यह है कि स्टेट के अंदर जितने भी प्रकार के जुडिशियल मजिस्ट्रेट्स हैं उनके काम करने का तरीका, उनकी हायरार्की, उनको क्या पोजीशन टाइटल दिया जाएगा, उनके क्या प्रिविलेजेस होंगे, ये सब डिसाइड करने की एक मेजर पावर हाई कोर्ट के पास है। फिर बात करते हैं भाई structure and jurisdiction of the subordinate courts. देखिए organisational structure, jurisdiction, nomenclature of subordinate judiciary, ये अलग अलग स्टेट्स में अलग अलग हो सकता है। अभी थोड़ी देर पहले ही मैंने आपको बताया कि जो डिस्ट्रिक्ट जज है उसको सिविल, सिटी सिविल कोर्ट का भी जज हो सकता है, वो एडिशनल डिस्ट्रिक्ट जज भी हो सकता है, ज्वाइंट डिस्ट्रिक्ट जज भी हो सकता है, असिस्टेंट डिस्ट्रिक्ट जज भी हो सकता है, चीफ जज ऑफ स्मॉल कॉज कोर्ट भी हो सकता है, चीफ प्रेसिडेंसी मजिस्ट्रेट भी हो सकता है, एडिशनल चीफ प्रेसिडेंसी मजिस्ट्रेट, मतलब उसके पास बहुत अलग अलग प्रकार के नॉमेनक्लेचर है। अभी आप बात करो स्ट्रक्चर एंड जुरिस्डिक्शन की, अलग अलग स्टेट्स में अलग अलग नॉमेनक्लेचर हो सकते हैं, उनकी ताकत भी थोड़ी बहुत अलग अलग हो सकती है। तो एक स्टेट में अगर सबसे टॉप पे कोई अथॉरिटी आती है तो वो हाई कोर्ट। हाई कोर्ट के नीचे मैं थोड़ा सा यहाँ पे मार्कर बदल लेता हूँ तो चीजें थोड़ी सी इजी हो जाएंगी, ठीक है। हाई कोर्ट के नीचे दोस्तों दो साइड आएंगी, एक आएगी सिविल साइड और एक आएगी आपकी criminal side. Okay, civil side में सबसे ऊपर होगा डिस्ट्रिक्ट कोर्ट। इस डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में जो जज बैठेगा उसको आप डिस्ट्रिक्ट जज बोल सकते हो, ठीक है। क्रिमिनल साइड में सबसे ऊपर होगा सेशंस कोर्ट, उस सेशंस कोर्ट का जो हेड होगा उसको आप सेशंस जज भी बोल सकते हो। कुल मिला के दोस्तों देखिए, जो डिस्ट्रिक्ट कोर्ट होता है ना, उस डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में एक ही जगह पे सिविल और क्रिमिनल केसेस दोनों सुने जाते हैं और एक ही जज सुनता है। वो जज जब सिविल कैपेसिटी में चीजों को सुनता है तो उसको डिस्ट्रिक्ट जज बोलते हैं, वो जज जब क्रिमिनल कैपेसिटी में चीजों को सुनता है तो उसको सेशंस जज बोलते हैं। तो बेसिकली डिस्ट्रिक्ट कोर्ट एक ही है। डिस्ट्रिक्ट कोर्ट जब सिविल काम कर रहा होगा तो डिस्ट्रिक्ट जज हो जाएगा, वही डिस्ट्रिक्ट वाला जज जब क्रिमिनल काम करना होगा तो सेशंस जज हो जाएगा। सिविल जज में इसके नीचे अगर आप बात करो डिस्ट्रिक्ट जज के नीचे आता है सबऑर्डिनेट जजेस कोर्ट, और सबऑर्डिनेट जजेस कोर्ट के नीचे आता है मुंसिफ कोर्ट। वहीं पे अगर क्रिमिनल साइड पे जो सेशंस जज है उसके नीचे आता है चीफ जुडिशियल मजिस्ट्रेट्स कोर्ट और उसके नीचे आता है जुडिशियल मजिस्ट्रेट्स कोर्ट। अब ये आप याद रख सकिए तो रखिए, नहीं रख सकिए तो मत रखिए। रिवाइज करने के लिए आप कभी भी laxmikanth खोल सकते हो, laxmikanth में सारी चीजें लिखी हुई हैं। तो भैया डिस्ट्रिक्ट की सबसे टॉप अथॉरिटी कौन है? डिस्ट्रिक्ट जज। वहां पे वो डिस्ट्रिक्ट जज सिविल कैपेसिटी में भी हो सकता है, क्रिमिनल कैपेसिटी में हो सकता है। सिविल कैपेसिटी में वो डिस्ट्रिक्ट जज होगा, क्रिमिनल कैपेसिटी में वो सेशन जज होगा। ये तो मैंने देखिए आपको बता दिया। एक डिस्ट्रिक्ट जज के पास जुडिशियल और एडमिनिस्ट्रेटिव पावर्स दोनों होती हैं, उसके पास सुपरविजरी पावर्स होती हैं over all subordinate courts in the district. एक डिस्ट्रिक्ट कोर्ट या सेशंस कोर्ट अपना डिसीजन देती है और दोनों एक ही हैं। अगर वो अपना डिसीजन देती है तो उसके अगेंस्ट अपील किसके पास जाएगी? ऑब्वियस सी बात है हाई कोर्ट के पास जाएगी। क्रिमिनल, अब देखिए सिविल केसेस में तो ऑब्वियस सी बात है फांसी की सजा सुनाई नहीं जाती है। अगर सेशंस कोर्ट किसी केस को सुन रही हो, किसी क्रिमिनल केस को सुन रही है, तो मान लीजिए कोई सीरियस क्राइम है, मर्डर या रेप जैसा, उस केस में जो आपका सेशंस कोर्ट का जज है वो मौत की सजा सुना सकता है। बट अगर सेशंस कोर्ट का जज मौत की सजा सुनाता है तो उस मौत की सजा को हाई कोर्ट का अप्रूवल मिलना जरूरी है, इरिस्पेक्टिव ऑफ द फैक्ट कि उस मौत की सजा के अगेंस्ट अपील गई है या नहीं गई है। यानी जिस पर्सन को मौत की सजा सुनाई गई है उसने अपील करी हो चाहे ना करी हो, अगर मौत की सजा सुनाई गई है सेशंस कोर्ट के जज द्वारा तो ऑब्वियस सी बात है उसको रेटिफाई करना पड़ेगा हाई कोर्ट को। फिर ये तो मैंने आपको यहाँ पे बता ही दिया है कि किसके नीचे कौन कौन सी कोर्ट आती है। सिविल साइड पे और क्रिमिनल साइड पे कौन कौन से लेवल पे कौन कौन से जज हैं। अगर आप हाई कोर्ट के नीचे आ जाइए तो तीन आपको लेवल्स नजर आए, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट, उसके नीचे वाला लेवल, उसके नीचे वाला लेवल। ठीक है दोस्तों, तो सिविल साइड पे सबसे ऊपर आपको डिस्ट्रिक्ट जज नजर आया, फिर आपको सबऑर्डिनेट जज का कोर्ट नजर आया, फिर मुंसिफ कोर्ट नजर आया। फिर क्रिमिनल साइड पे सबसे ऊपर आपको सेशन जज नजर आया, फिर चीफ जुडिशियल मजिस्ट्रेट का कोर्ट नजर आया, फिर जुडिशियल मजिस्ट्रेट का कोर्ट नजर आया। तो ये चीजें आपको पता चल गई। यहां पे देखिए दोस्तों, कुछ चीजें आपको और जाननी है। जो सबऑर्डिनेट जज का कोर्ट होता है, सबऑर्डिनेट जज का कोर्ट यानी ये वाले लेवल की बात कर रहा हूं मैं, जो डिस्ट्रिक्ट जज के नीचे है सिविल साइड पे, सबऑर्डिनेट जज के कोर्ट में अनलिमिटेड पिक्यूनरी Jurisdiction है। अनलिमिटेड पिक्यूनरी Jurisdiction का मतलब क्या होता है? पिक्यूनरी मतलब मॉनेटरी। तो सिविल केसेस में ऑब्वियस सी बात है पैसा इन्वॉल्व होता है, प्रॉपर्टी का डिस्प्यूट होता है, टैक्सेस के डिस्प्यूट हो सकते हैं, बहुत अलग अलग प्रकार के डिस्प्यूट हो सकते हैं। तो यहाँ पे पैसा इन्वॉल्व है, तो कोई लिमिट नहीं है दोस्तों, ठीक है। तो अगर सबऑर्डिनेट जज का कोर्ट है तो पैसों की कोई लिमिट नहीं है, कितने भी रुपए का केस हो वो सबऑर्डिनेट जज कोर्ट की कॉम्पिटेंस के अंदर आता है, इस बात को याद रखिएगा। तो उसके बाद अगर आप बात करो चीफ जुडिशियल मजिस्ट्रेट की, यानी मैं इसकी बात कर रहा हूं, चीफ जुडिशियल मजिस्ट्रेट कितने साल तक की सजा सुना सकता है? तो ये सात साल तक की सजा सुना सकता है। चीफ जुडिशियल मजिस्ट्रेट कोर्ट सात साल से ज्यादा की सजा नहीं सुना सकता। तो कोई अगर कैपिटल पनिशमेंट वाला अगर केस मान लीजिए आ गया तो ऑटोमेटिकली चीफ जुडिशियल मजिस्ट्रेट किसके पास रेफर कर देगा? सेशंस जज या सेशंस कोर्ट के पास रेफर कर देगा। ठीक है दोस्तों, ये चीज है यहाँ पे। तो ये मैंने आपको वैल्यू बता दी। उसके बाद याद रखिएगा जो जुडिशियल मजिस्ट्रेट है, यानी यहाँ पे जो आपको नजर आ रहा है judicial magistrate, judicial magistrate maximum सजा सुना सकता है तीन साल तक की, ठीक है ना। तो भाई जुडिशियल मजिस्ट्रेट क्रिमिनल केसेस को हियर करता है जहां पे मैक्सिमम तीन साल सजा तक की सजा सुनाई जा सकती है। चीफ जुडिशियल मजिस्ट्रेट का कोर्ट सात साल तक की सजा सुनाने वाले केसेस को रेफर करता है, उससे ऊपर चले गए तो आप सेशन जज के पास पहुंच जाओगे। फिर मैंने बता दिया कि ये जो एसजेसी है, ठीक है ना, एसजेसी मतलब सबऑर्डिनेट जजेस कोर्ट, इसके पास अनलिमिटेड पिक्यूनरी Jurisdiction होता है, ये याद रखिएगा, ठीक है। और यहाँ पे सबसे लोअर लेवल पे कौन आ रहा है? यहाँ पे सबसे लोअर लेवल पे आ रहा है मुंसिफ कोर्ट। और मुंसिफ कोर्ट के पास जो पिक्यूनरी Jurisdiction होता है वो थोड़ा छोटा होता है, पिक्यूनरी स्टेट छोटा होता है। तो एक लिमिट रखी जाती है कि इतने रुपए तक का अगर केस है तो मुंसिफ कोर्ट में सुनवाई हो सकती है। अभी वो कितने रुपए तक का केस है को ये केस है वो अलग अलग स्टेट्स में अलग अलग हो सकता है। फिर भैया स्टेट्स में पंचायत कोर्ट भी हुआ करती है। जो पंचायत कोर्ट होती है ना वो बहुत छोटे मोटे सिविल और क्रिमिनल केसेस सुनती है, तो उनको न्याय पंचायत बोल लीजिए, ग्राम कचहरी बोल लीजिए, अदालती पंचायत बोल लीजिए, कुछ भी बोल लीजिए आप। फिर कुछ आर्टिकल्स देख लेते हैं।
आर्टिकल 233 क्या बोलता है? अपॉइंटमेंट ऑफ डिस्ट्रिक्ट जजेस। आर्टिकल 233 क्या ए क्या बोलता है? Validation of appointment of judgments delivered by certain district जजेस। 234 देखिए हुआ ये था, ये जो आपको मैंने 233 ए बताया था, इसमें हुआ ये कि 1966 में, लमसम 1966 में, ये रेफरेंसेस में भी आप मिल जाएगा, 20वां संविधान संशोधन आया, ट्वेंटिएथ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट आया, जिसके थ्रू आर्टिकल 233 ए आया। तो डिस्ट्रिक्ट जजेस का अपॉइंटमेंट, कुछ डिस्ट्रिक्ट जजेस का अपॉइंटमेंट जैसे हुआ था उस तरीके को यहाँ पे मान्य माना गया और उनके द्वारा दिए गए जजमेंट को भी मान्य माना गया, और उसके बाद वो जो अपॉइंटमेंट का तरीका था डिस्ट्रिक्ट जजेस को, वो आज तक फॉलो हो रहा है। ओके, 20वां संशोधन ने डिस्ट्रिक्ट जजेस के अपॉइंटमेंट के तरीके के ऊपर हामी भरी थी और आज तक उसी तरीके से अपॉइंटमेंट किया जा रहा है। 234 में recruitment of person other than district जज टू जुडिशियल सर्विसेज, 235 कंट्रोल ओवर सबऑर्डिनेट कोर्ट्स, 236 interpretation, 237 application of the provisions of this chapter to certain class और क्लासेस ऑफ मैजिस्ट्रेट्स। ठीक है भाई, ये बातें हो गई। अब हम आ जाते हैं किस पे, अब हम आ जाते हैं नेशनल लीगल सर्विसेज अथॉरिटी पे। इसमें सबसे पहले आ जाएगा क्या, आर्टिकल 39 ए। आर्टिकल 39 ए क्या बोलता है, 3651 क्या है, directive principles of state policy, उसमें आर्टिकल 39 ए है और वो बोलता है free legal aid to the poor and weaker sections of the society and ensures justice to all. यानी कि ये जो हमारी कोर्ट में जो जस्टिस का मैकेनिज्म है काफी महंगा हो गया है और सबके पास ये जस्टिस का मैकेनिज्म अवेलेबल नहीं है, तो सबके पास इस जस्टिस के मैकेनिज्म को अवेलेबल कराया जा सके, इसी के लिए आर्टिकल 39 ए याद दिलाता है। ठीक है, किसको, हमारी रूलिंग। देखिए directive principles of state policy में जो भी आर्टिकल जोड़े गए उन आर्टिकल को इसलिए जोड़ दिया गया कि रेगुलरली सरकार को यह याद दिलाया जा सके कि आपको ये काम करना है, आपके ऊपर मैंडेटरी ऑब्लिगेटरी नहीं है बट काम करना है, नहीं किया तो अगली बार लोग आपको वोट नहीं देंगे, बाहर निकाल दिए जाओगे। फिर आर्टिकल 14 और आर्टिकल 22 1 ऑफ द INDIAN CONSTITUTION भी बोलता है कि भैया इक्वालिटी बिफोर लॉ। अभी जब इक्वालिटी बिफोर लॉ की आप बात कर रहे हो तो आपको एक ऐसा लीगल सिस्टम बनाना पड़ेगा जहां पे सबके पास एक्सेस हो, और इसी राह में 1987 में लाया गया लीगल सर्विसेज अथॉरिटी एक्ट 1987, और इस लीगल सर्विसेज अथॉरिटी एक्ट को पार्लियामेंट में इनैक्ट करा के 9 नवंबर 1995 को लागू किया गया और बोला गया कि free and competent legal services weaker sections को प्रोवाइड की जाएंगी फ्री ऑफ कॉस्ट। और इसका जिम्मा दिया गया किसको, नालसा को। यह रहा आपका नालसा। यहां नालसा को आप बोलते हो national legal services authority. National legal services authority को लीगल सर्विसेज अथॉरिटी एक्ट 1987 के अंदर बनाया गया to monitor and evaluate the implementation of legal aid programmes and to lay down policies and principles for making legal services available under the act. मतलब कि नेशनल लीगल सर्विसेज अथॉरिटी क्या कर रही है कि भैया देखिए लीगल एड प्रोग्राम जो भी बनाए जाएंगे, जो भी पॉलिसीज प्रिंसिपल्स दिए जाएंगे वो मतलब एक्ट के अंदर लीगल सर्विसेज अथॉरिटी एक्ट ने क्या बोला कि भैया लीगल सर्विसेज को फ्री में लोगों तक पहुंचाइए, और इसके लिए क्या बनाया गया, इसके लिए बनाया गया नालसा। नालसा का काम ही यह है कि भाई लीगल एड प्रोग्राम को इंप्लीमेंट करेंगे। नालसा तो पूरे देश में इस लीगल एड प्रोग्राम को इंप्लीमेंट करेगा। हर राज्य में एक स्टेट लीगल सर्विसेज अथॉरिटी बनाई जाएगी, हर हाई कोर्ट में एक high court legal services committee बनाई जाएगी। सोचिए, मैं बहुत ध्यान सुनिए, कभी-कभी आपके सामने एक सवाल आता है कि भैया लोक अदालत को कौन कंडक्ट करता है। ध्यान दीजिएगा, नालसा सेंटर पे काम कर रहा है नेशनल लीगल सर्विसेज अथॉरिटी, उसके बाद स्टेट लीगल सर्विसेज अथॉरिटी, ठीक है, स्टेट लीगल सर्विसेज अथॉरिटी याद रखिएगा। फिर देश की जितनी भी हाई कोर्ट है वहां पे high court legal services committee बनाई गई है। डिस्ट्रिक्ट में डिस्ट्रिक्ट लीगल सर्विसेज अथॉरिटी है, तालुक में तागुल, तालुक लीगल सर्विसेज कमेटी है। तो अलग-अलग लेवल पे अलग-अलग कमेटी और अलग-अलग सर्विसेज बनाई गई हैं, और ये सर्विसेज, ये जो मैकेनिज्म्स हैं, ये अपनी अपनी जगहों पे लोक अदालत को कंडक्ट करते हैं, ठीक है। तो national legal services authority, state legal services authority, हर हाई कोर्ट की जो high court legal services committee होती है, हर डिस्ट्रिक्ट की डिस्ट्रिक्ट लीगल सर्विसेज अथॉरिटी होती है, हर तालुक की तालुक लीगल सर्विसेज कमेटी होती है। इनको अधिकार है कि ये अपने अपने डोमेन में लोक अदालत को कंडक्ट करवा सकते हैं, यानी लोक अदालत बहुत जगहों पे कंडक्ट हो सकती है। और at the same time supreme court legal services committee बनाई गई है। तो supreme court legal service committee supreme court of India से रिलेटेड जो भी लीगल सर्विस प्रोग्राम है, यानी कि लीगल सर्विसेज को फ्री ऑफ कॉस्ट या इक्विटेबल तरीके से लोगों तक पहुंचाना है, तो उस चीज को कौन इंश्योर करेगा? Supreme court legal services committee ensure करेगी। ठीक है दोस्तों, तो बेसिकली नालसा क्या करता है, ये गाइडलाइंस देता है। बेसिकली देखिए, नालसा लोक अदालत को कंडक्ट कराएगा for amicable settlement of disputes, identify करेगा special categories of marginalised and excluded groups and formulates various schemes for the implementation of preventive and strategic legal service programme. फिर प्रोवाइड करेगा free legal aid and civil and criminal matters for poor and marginalised people who can not afford the services of a lawyer in any court और ट्राइब्यूनल। फिर ये जो स्टेट लीगल सर्विसेज अथॉरिटी बताई, डिस्ट्रिक्ट लीगल सर्विसेज अथॉरिटी बनाई, तालुका लीगल सर्विसेज कमेटी बनाई, ये लोक अदालत तो करवाएंगी कंडक्ट दोस्तों। एलिजिबल पर्संस को free and competent legal services भी करना। देखिए लोक अदालत में तो आमने सामने बैठ के पार्टीज अपनी प्रॉब्लम को सॉल्व कर रही हैं, लेकिन कोई एक ऐसी पार्टी है जिसके पास इतनी औकात है नहीं कि वो अपने लिए लॉयर हायर कर सके या अपने लिए कोई रिप्रेजेंटेटिव हायर कर सके, तो उसके लिए लॉयर अवेलेबल करवाना, एडवोकेट अवेलेबल करवाना, ये किसका काम है? ये भी इन कमिटीज का काम है।
गांव के इलाकों में जाके लोगों को बताना कि भाई आपके लिए free of cost legal services available हैं, अगर आप चाहें तो इनका फायदा उठा सकते हैं, ये भी इनका काम है। फ्री लीगल सर्विसेज में क्या क्या आता है इसको भी देख लेते हैं। Payment of court fee, process fees and all other charges payable और incurred in connection with any legal proceedings. दूसरा, providing service of lawyers in legal proceedings. तीसरा, obtaining and supplying of certified copies of orders and other documents in legal proceedings, preparation of appeal paper book including printing and translation of documents in legal proceedings. ये सब चीजें आती हैं आपकी किसमें, फ्री लीगल सर्विसेज में। फ्री लीगल सर्विसेज के लिए एलिजिबल कौन कौन है? तो भैया वुमेन एंड चिल्ड्रन एलिजिबल है, शेड्यूल कास्ट और शेड्यूल ट्राइब्स के मेंबर्स एलिजिबल हैं, इंडस्ट्रियल वर्कमैन यहाँ पे एलिजिबल है, फिर victims of mass disaster, violence, flood, drought, earthquake, disaster eligible है, डिसेबल्ड पर्सन्स एलिजिबल है, पर्सन्स इन कस्टडी एलिजिबल है, वो पर्सन्स जिनकी एनुअल इनकम एक लाख एक्सीड नहीं होती वो भी फ्री लीगल एड ले सकते हैं। Supreme court legal service committee के हिसाब से ये लिमिट है एक लाख पच्चीस हजार, यानी जिनकी इनकम एक लाख पच्चीस हजार से कम है वो लोग सुप्रीम कोर्ट की लीगल सर्विसेज कमेटी की भी असिस्टेंस ले सकते हैं। बाकी कोर्ट्स के लिए लिमिट रखी गई है एक लाख। और victims of trafficking in human beings और बेगार, यहां पे भी आप लीगल हेल्प ले सकते हैं। तो ये वो क्लासेस ऑफ पर्सन है जो लीगल हेल्प को ले सकते हैं। अब हम बात करेंगे किसकी, लोक अदालत की। लोक अदालत को मैं अगली वीडियो में समझाऊंगा, ऑलरेडी बीस मिनट हो चुके हैं, तो मैं जल्दी ही आपको सबऑर्डिनेट कोर्ट्स खत्म कर दूंगा। Thank you for watching friends, I hope आपको सीखने को मिला होगा। Have a great day, good bye.